अपनी लव स्टोरी के चलते काफी ज्यादा सुर्खियों में बनी हुई है अंजू। 21 जुलाई के दिन अंजू राजस्थान से pakistan के कराची पहुंच गई अपने प्रेमी nasrullah से मिलने, जहां पर उसने कुछ ही दिनों में धर्म परिवर्तन कराया और निकाह रचा लिया nasrullah के साथ। लेकिन अब अंजू दिल्ली में है। भारत वह 29 नवंबर के दिन वापस लौट आई। भारत लौट आने के बाद अंजू ने अब साफ कर दिया है कि आखिरकार उसका आगे का प्लान क्या है। दरअसल अपने एक निजी इंटरव्यू में अंजू ने साफ कर दिया है कि अगर उसके बच्चे भारत में रहना चाहते हैं तो वह भारत में ही रहेगी, वह pakistan वापस नहीं जाएगी। और इसी के साथ साथ अंजू ने ये खुलासा भी किया है कि आखिरकार वह pakistan क्यों गई थी। बीती पिछली रिपोर्ट में हमने आपको जानकारी दी ही कि आखिरकार अंजू किस तरह से अरविंद के साथ शादी के बंधन में बंध गई थी साल 2007 में और अरविंद के साथ उसका रिश्ता कैसा रहा था। अंजू ने साफ तौर पर खुलासा किया है कि अरविंद के साथ उसका रिश्ता अच्छा नहीं था, दोनों के बीच बनती नहीं थी और दोनों एक दूसरे से लंबे वक्त पहले ही अलग हो गए थे। अंजू ने बेटी को जन्म दिया, लेकिन उसके बाद भी इस रिश्ते को मौका दिया, लेकिन फिर भी दोनों के बीच नहीं बनी। इसके बाद अंजू ने बेटे को जन्म दिया और इसके बाद भी देखा गया कि अंजू अरविंद का रिश्ता ज्यादा खास अच्छा नहीं चला, जिसके बाद से अंजू अरविंद से अलग होकर रहने लगी। लेकिन अब अंजू ने खुलासा किया है जो अपने प्रेमी nasrullah के पास वह पहुंच गई कराची। इसी को लेकर अंजू ने बताया है कि वह पहले भी nasrullah को भारत आने के लिए आ, कहा था, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। अंजू ने अपने इंटरव्यू में बताया है कि nasrullah से फेसबुक पर जिस तरह से उसकी बातचीत हुई, पहले nasrullah ने रिक्वेस्ट भेजी, वहां पर दोनों की बातचीत हुई। उसका कहना रहा कि मैंने फिर nasrullah से कॉन्टैक्ट नंबर मांगा, हमारी एक हफ्ते तक स्वास्थ्य को लेकर बात हो रही थी। मैंने उन्हें कहा कि उन्हें ट्रीटमेंट के लिए भारत आना होगा, लेकिन ऐसा संभव नहीं हो पाया, मगर हम दोनों की दोस्ती जरूर गहरी हो गई। अंजू ने बताया कि इसी तरह हमारे बीच प्यार हुआ, हमने मिलने का सोचा। मेरी 15 साल की बेटी को पता था कि मैं nasrullah से बात करती हूँ और कभी भी pakistan जा सकती हूँ। मैं 21 जुलाई को pakistan गई। अगर सच बोलकर जाती तो मुझ, तो कोई भी मुझे वहां नहीं जाने देता। मुझे nasrullah से शादी जरूर करनी थी, लेकिन इतनी जल्दी नहीं। अंजू का कहना साफ तौर पर रहा कि मीडिया ने जिस तरीके से खबरें दी, जो खबरें यहाँ पर सुनने को मिली, उसके चलते उसे nasrullah से जल्दी शादी करनी पड़ी, आ, लेकिन शादी के बारे में इतना जल्दी उसने सोचा नहीं था। फिलहाल देखा जाए तो अंजू आ, अपने बेटे से मुलाकात कर चुकी है एरॉन से, और एरॉन अंजू के साथ ही रहना चाहता है। उसे माँ अच्छी लगती है, माँ के साथ वह रहना चाहता है। वहीं बेटी के संपर्क में अंजू बनी हुई है, तो वहीं अपने एक्स पति अरविंद के संपर्क में भी। मालूम हो कि अरविंद के तेवर भी नरम होते हुए नजर आ रहे हैं। अब देखने वाली बात होगी कि आपसी सहमति से दोनों एक दूसरे से अलग होकर तलाक लेते हुए नजर आएंगे।
और वहीं अंजू के बच्चों का क्या कुछ अहम फैसला होगा, क्योंकि अंजू लंबे वक्त से ही अपने पति अरविंद से अलग रह रही है। तो देखना होगा कि आखिरकार अंजू का आने वाले समय में क्या कुछ फैसला होगा और क्या कुछ फैसला होगा अंजू की बेटी का, जो 16 साल की है, जिसे पहले से ही पता था कि nasrullah से उसकी माँ बातचीत करती है। देखना होगा कि आखिरकार अंजू की बेटी क्या अहम फैसला लेती है।